हेलो गाइस कैसे हैं आप लोग स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस की रियल मी C2 फोन में आप लोग वाथसब वीडियो कोल नोट शोइंग प्रोब्लेम को कैसे सॉल्ब कर सकते हो अगर आपके वाथसब में कोई वीडियो कोल कर रहा है लेकिन यहापर वीडियो कोल जो है वो स्क्रीन में शोओ नहीं हो रहा है लेकिन मिस कोल जरूर से देखने को मिल्द्रेबाद में तो इस प्रोब्लेम को आप लोग कैसे सॉल्ब करोगे तो आज के वीडियो में मैं यही बता हूंगा गाईस आप लोगों को इसलिए वीडियो को लास तक देखिए और अगर वीडियो पसन आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लिजिए तो चलिए गाईस वीडियो को स्टार्ट करते है तो इस problem को solve करने के लिए आपको सबसे पेले यापर settings में जाना है Settings में जाने के बाद यापर एक option होगा apps का तो इस apps के option पे click कर देना है Click करने के बाद यापर एक option होगा guys see all apps का तो इस पे click कर दीचिए और यापर आपके phone में जितने भी application होगे सब show हो जाएंगे यहापर से आप लोगों को WhatsApp के एप्लिकेशन को ढूनना है गाईस तो यहापर से हम नीचे स्क्रोल डाउन करेंगे और यहापर देख सकते यह रहा WhatsApp का एप्लिकेशन तो यहापर आप लोगों को WhatsApp के एप्लिकेशन पर क्लिक कर देना है क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक notifications का option होगा तो इस पर क्लिक कीजिए और यहाँ पर देख सकते बहुत सारे notification देखने को मिल जाएंगे तो यहाँ पर से सभी notification को आप लोगों को on रखना है तो अगर आपके phone में जो यह notification off है तो इसको पहले आपर से on कर दीजिए और यहाँ पर अगर बहुत सारे notification मिलेंगे आप लोगों को अगर दो भी notification दो तिन notification off है तो उन सब को भी यहाँ पर से on कर देना चाहिए क्योंकि गईस यहाँ पर एक भी notification off रेने से आपको यह problem देखने को मिल सकता है तो यहाँ पर से सभी notification को on करके देखिए आपका जो problem है वो solve हो जाएगा अगर फिर भी solve नहीं हो रहे गईस यहाँ पर एक option होगा storage and cache का इस पे click कीजिए यहाँ पर एक clear storage का option देखने को मिलेगा clear storage पे click करके ok पे click कर दीजिए ऐसा करती WhatsApp का जो भी data और cache वगेरा होगा वो यहाँ पर से clear हो जाएगा और आपका जो यह problem है वो भी जरूर से solve हो जाएगा तो ऐसे करके जो आप लोग अपने realme c2 phone में WhatsApp वीडियो को not showing problem को solve कर सकते हो तो कैसा लगा आप लोगों को यह वीडियो अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को like कर दीजिए और चैनल को subscribe जरूर से कर लिजिए मिलते है कर लेक नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई